तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल CAREER POINT और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाएँ।
हेलो फ्रेंड्स, CAREER POINT में आप सभी का स्वागत है। मैं अंशुल, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि current affairs के लेक्चर्स डेली लेकर आता हूं। तो आज हम पढ़ेंगे 7 और 8 जून के कंबाइंड current affairs, क्योंकि कल संडे था। तो हमने क्या किया था कि वीकली जो current affairs की क्विज होती है वो ऑर्गेनाइज की थी। तो आज हम पढ़ने वाले हैं 7 और 8 जून के current affairs. तो इसमें हम क्या पढ़ेंगे कि जो डेली current अफेयर होते हैं ये कहाँ कहाँ काम आते हैं आपके। ये HSSC के एग्ज़ाम्स हो गए या hpsc के एग्ज़ाम हो गए, ssc के एग्ज़ाम्स हो गए, banking के एग्ज़ाम्स हो गए, upsc के साथ साथ किसके काम आते हैं जो और भी अदर कंपटीशन के एग्ज़ाम हो गए। हर जगह current affairs का एक काफ़ी सारा योगदान रहता है, कुछ परसेंटेज current affairs से हमेशा आती ही रहती है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डेली current affairs डेली के लेक्चर्स देखने पड़ेंगे, जिससे कि आपका मतलब सारे क्वेश्चंस आपको अगर कोई भी क्वेश्चन आ जाए कहीं से भी किसी भी फील्ड से, साइंस टेक्नोलॉजी से या करंट की कोई न्यूज़ है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड, अवार्ड से रिलेटेड या फिर बुक्स वगैरह ऑथर से रिलेटेड है, तो वो सारी न्यूज़ हम यहाँ पे कवर करते हैं। तो चलिए देखते हैं आज के current affairs शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए, ताकि क्या हो सके जो सबसे पहली इन्फॉर्मेशन है जो हमारे चैनल पर जो अपडेट होगी वो सबसे पहले किसको मिल सके, आपको ही मिल सके। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे कि सब जो आज हम न्यूज़ पढ़ने वाले हैं उनकी एक बार हेडलाइंस देख लेते हैं भी क्या कुछ आज न्यूज़ पढ़ने वाले हैं, क्या कुछ हम आज न्यूज़ में कवर अप करेंगे। तो सबसे पहले क्या न्यूज़ है कि जो जया जेटली जी हैं उन्होंने उनकी हेडिंग मतलब उनको हेड बना करके क्या किया गया है, एक टास्क फोर्स का गठन किया गया है जो क्या करेगी, जो मतलब मदरहुड से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स हैं, मैटर्स हैं, उनको एग्जामिन करेगी। और नेक्स्ट न्यूज़, सेकंड न्यूज़ क्या है, जो सीएसआईआर है और अटल इनोवेशन मिशन है, इन्होंने एक साझेदारी, एक पार्टनरशिप की है। किसके लिए, कि जो इनोवेशन है हमारे इंडिया में उसको बढ़ावा देने के लिए क्या कुछ किया जा सकता है, तो उसके लिए इन्होंने क्या किया, आपस में पार्टनरशिप की है। थर्ड न्यूज़ है ईएसएल और यूएसएड के रिलेशन में इन्होंने एक इनिशिएटिव जो इनिशिएटिव स्टार्ट किया है जिसका नाम क्या है, healthy and energy efficient buildings के लिए एक इनोवेटिव इनिशिएटिव स्टार्ट किया है ईएसएल और यूएसएड ने। इसके बारे में भी हम न्यूज़ में पढ़ेंगे अभी आगे current affairs के अपने टॉपिक में। और फोर्थ न्यूज़ क्या है, अमेरिकन डीएफसी, डीएफसी है एक कंपनी जिसने किस इन्वेस्टमेंट कितना किया है, 350 मिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट करेगी किसमें, इंडियन फर्म्स में। थर्ड फिफ्थ न्यूज़ है क्या, नाबार्ड से रिलेटेड। नाबार्ड क्या करेगा, 270 करोड़ का स्पेशल लिक्विडिटी जो फैसिलिटी है उसने किसको प्रोवाइड की है, असम ग्रामीण विकास बैंक को।
तो हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है यूएनएडीपी ने क्या किया है, अपॉइंट किया है तेरह ईयर ओल्ड मदुरई गर्ल, जो कि क्या है नाम उसका, नेथरा गर्ल है, नेथरा नाम उसका गर्ल का, उसको गुडविल एम्बेसडर किया है किसको लिए, टू द पुअर। तो इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट एमओयू है, साइन हुआ है किसके बीच में, इसरो और एरीज के बीच में, किसके लिए कोऑपरेशन, किसके लिए, किस किस मामलों में, स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस, एस्ट्रोफिजिक्स, इन मामलों में क्या हुआ है इनके बीच में आपस में एक एमओयू हुआ है। 7th न्यूज़ क्या है, रमेश पोखरियाल निशंक ने क्या किया है लॉन्च, एक बुकलेट की है, safe online learning in the times of COVID nineteen. तो इसका क्या किया है, इसको digitally raise awareness, awareness raise करने के लिए किसके खिलाफ, कोविड नाइन्टीन के खिलाफ इन्होंने एक क्या की है, बुकलेट, इंफॉर्मेशन बुकलेट लॉन्च की है। और लास्ट न्यूज़ क्या है, Andhra Pradesh chief minister Y S Jagan Mohan Reddy, इन्होंने क्या लॉन्च किया है, इंडिया का first online waste management platform. तो आज हम इन सारी न्यूज़, न्यूज़ के बारे में क्या करेंगे, हम डिटेल में अभी पढ़ने वाले हैं। तो ये लेक्चर हिंदी और English बाइलिंगुअल होगा, तो अगर आपको कोई English हिंदी में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप दूसरी लैंग्वेज में भी साथ में देख सकते हैं, इसकी सुविधा भी हमने क्या कर रही है, आपको प्रोवाइड की है। तो चलिए पहली न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। तो पहली न्यूज़ किसके रिलेटेड है, नेशनल अफेयर है ये। नेशनल अफेयर किसका है कि भी नेशनल, जैसे current अफेयर में अलग-अलग पार्ट होते हैं, नेशनल अफेयर से रिलेटेड न्यूज़ होगी, स्पोर्ट्स से रिलेटेड न्यूज़ होगी, साइंस टेक से रिलेटेड न्यूज़ होगी। तो हम पढ़ने वाले हैं नेशनल अफेयर से रिलेटेड। तो क्या किया गया है, टास्क फोर्स का गठन किया गया है किसके द्वारा, अभी देखते हैं। उसको जया जेटली की जी की हेडिंग हेड बनाया गया है जया जेटली को, तो अभी पढ़ते हैं। तो task force will provide secretarial assistance by NITI Aayog. तो नीति आयोग क्या है, नीति आयोग की फुल फॉर्म क्या है, national institution for transforming India. तो इनकी हेडिंग में यानी इनकी इन्होंने असिस्टेंस किया है किसको, टास्क फोर्स को, और ये सबमिट करेगी अपनी रिपोर्ट कब, 31 जुलाई 2020 को। किसके रिलेटेड है ये, मातृत्व से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं, जो भी मैटर्स होते हैं, उनको सॉल्व करने के लिए। तो this task force is on the lines of union budget 2020-21 का जो बजट था उसमें भी जो निर्मला सीतारमन है हमारी, क्या मिनिस्टर है ये, फाइनेंस मिनिस्टर, उन्होंने क्या किया था, प्रपोज किया था एक टास्क फोर्स गठन का, जो क्या करेगी, मैटर्स मेंशनड अबव, जो मेंशन अभी मेंशन किए गए हैं, जैसे कि जो मैटरनिटी की जो मदरहुड का एज है उसके रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स आती हैं, जो मैटर्स रेज होते हैं, उनके खिलाफ क्या करेगी, एक टास्क फोर्स गठन किया है ताकि उनको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जा सके और उनको उनमें कमी ला सके जो प्रॉब्लम हो रही है। तो अभी नीति आयोग के बारे में जान लेते हैं। नीति आयोग का फॉर्मेशन कब होता है, 2015 में नीति आयोग का फॉर्मेशन हुआ था, गठन हुआ था। और इसके चेयरपर्सन कौन है, नरेंद्र मोदी, यानी कि जो हाल उस टाइम पे पीएम होते हैं, मान लो आगे भी नीति आयोग तो चलता ही रहेगा, तो अगर पीएम मोदी अगर और कोई पीएम आता है तो वो उसका चेयरपर्सन हो जाएगा। तो इसका सीईओ कौन है, सीईओ हो गया अमिताभ कांत। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है नीति आयोग का, न्यू दिल्ली में। तो अभी देखिए नेक्स्ट स्लाइड में हम देखने वाले हैं ये सब हिंदी में। तो हिंदी में क्या है, ये अपनी न्यूज़ पढ़ लेना हिंदी में, मैं ये पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी बाद में।
तो चलिए अगले न्यूज़ पे पढ़ते हैं। अगले न्यूज़ है C S I R. C S I R क्या नाम है उसका? वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद भारत का। इसमें इसने क्या किसके साथ किया है? अटल इनोवेशन मिशन है जो, उसके साथ एक लेटर साइन किया है। किसके लिए? इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए भारत में इन्होंने एक आपस में एमओयू किया है, साइन किया लेटर। तो इस पार्टनरशिप में क्या करेगा ये? This partnership will support world class startup through C S I R. तो जो पार्टनरशिप है सी I S R के थ्रू क्या करेगा? जो वर्ल्ड क्लास की स्टार्टअप है, हमारे देश को स्टार्टअप का हब भी कहते हैं एक तरह से। साझेदारी क्या करेगी? इसका पहले सबसे पहले एम क्या है कि जो E S I C S I R incubator हैं उनके माध्यम से विश्व स्तर के क्या किए जा सके, स्टार्टअप का समर्थन करेगी, यानी उनको बढ़ावा देगी और सी एस I R के इनोवेशन पार्कों की स्थापना करेगी। जैसे कि इनोवेशन पार्क, जैसे आपने फूड पार्क सुना होगा, तो उसी तरह इनोवेशन पार्क किए जाएंगे, तो जहाँ पे क्या किया जाएगा, जो स्टार्टअप वगैरह है उनको बढ़ावा देने के लिए नई नई रिसर्च वगैरह या नए नए पैकेज वगैरह लॉन्च किए जाएंगे। तो इसमें क्या कर रहे हैं, उनके साथ साथ जो इनोवेशन पार्क क्या है उनको भी स्टार्ट करने की योजना बना रखी है इन्होंने। तो जो एम है, एम के साथ इन्होंने एम का ही एक पार्ट है, क्या नाम है उसका, अराइज। तो उसके सहयोग से सी एस I R क्या करेगी, जो एम एस एम ई है, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग है, उनमें नवाचार यानी कि इनोवेशन लाने के लिए क्या करेगी, प्रोत्साहित करेगी। अनुसंधान क्या होता है, रिसर्च। तो रिसर्च और इनोवेशन लाने के लिए क्या करेंगे, ये प्रमोशन करेंगे, प्रमोट करेंगे, उस चीज़ को बढ़ावा देंगे। तो अभी हेडक्वार्टर जान लेते हैं, सी एस I R का हेडक्वार्टर कहाँ है, न्यू दिल्ली में है। उसके प्रेसिडेंट कौन है, प्रेसिडेंट कौन है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, यानी अभी क्या कौन चल रहे हैं, prime minister of India Narendra Modi. तो वही क्या हो गए इसके सी I S R के प्रेसिडेंट हो गए। नेक्स्ट क्या है, एम के बारे में। एम क्या है, it was mooted by Atal innovation mission है ये। इसको क्या कहते हैं, it was mooted by think tank of NITI Aayog. तो नीति आयोग है उसको क्या कहते हैं, हमारा थिंक टैंक कहते हैं। तो उसने क्या किया है, एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया है अटल इनोवेशन मिशन यानी एम। तो ये क्या करेगा, अप्रूव करेगा। किसके द्वारा अप्रूव किया गया ये, फरवरी चौबीस दो हज़ार सोलह को किसके द्वारा, कैबिनेट के द्वारा अप्रूव कर दिया गया था। तो इसके मिशन डायरेक्टर कौन है, मिशन डायरेक्टर है अनिल सहस्त्रबुद्धे। नेक्स्ट न्यूज़ है healthy and efficient energy efficient buildings बनाने के लिए इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया किसके द्वारा, ई एस एल और यू एस ए डी। तो अभी इसके बारे में पढ़ेंगे आगे क्या है ये। तो एनर्जी एफिशिएंट सर्विस लिमिटेड क्या है इसके द्वारा, और यूएस की एजेंसी है for international development US aid के नाम से। तो उसका क्या है, तो उन्होंने लॉन्च किया है हेल्दी और एनर्जी एफिशिएंट बिल्डिंग बनाने के लिए, किसके अंतर्गत, market integration and transformation programme के अंतर्गत फॉर एनर्जी एफिशिएंसी, यानी मैत्री प्रोग्राम के अंदर इन्होंने जो healthy and energy efficient buildings है उनको बनाने के लिए आपस में क्या की है, पार्टनरशिप की है। तो इसके on the occasion of world environment day, environment day कब था, पाँच जून को। तो पाँच जून के अवसर पर इन्होंने आपस में क्या किया है, एक गठबंधन किया है, एक तरह से पार्टनरशिप की है लॉन्च करने के लिए मैत्री प्रोग्राम के अंतर्गत healthy and energy efficient buildings.
तो ई एस एल के बारे में जान लेते हैं। Works under administration of ministry of power government of India. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कौन सी मिनिस्ट्री है? मिनिस्ट्री ऑफ पावर। उसके अंतर्गत क्या करती है ये ई एस एल काम करती है। किसके किसके लिए काम करती है? Towards a goal of implementing world's largest energy efficient portfolio in the country. कि भी जो कंट्री में सबसे ज़्यादा world's largest energy efficient portfolio है कि उसको बढ़ावा देने के लिए, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए किसने किया है? जो ई एस एल है ये क्या करती है? काम करती है। इस easy access to energy efficient futuristic solutions कि भी एनर्जी को एफिशिएंट बनाने के लिए और, और भी इन्वायरमेंट फ्रेंडली वगैरह बनाने के लिए, तो उसने उस पर क्या करती है, फंक्शन करती है कि भी सॉल्यूशन निकाले जा सकें, नई नई रिसर्च की जा सके ताकि एनर्जी को और भी ज़्यादा एफिशिएंट बनाया जा सके। इसके चेयरमैन कौन है? राजीव शर्मा। राजीव शर्मा कौन, किसके चेयरमैन है? ई एस एल के। अभी उस यू एस एड के बारे में जान लेते हैं। यू एस एड क्या है? एक यू एस की कंपनी है, यूनाइटेड स्टेट्स की एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट, तो ये इसकी फुल फॉर्म है। तो world's premier international development agency and a catalyst in driving towards development goal. तो जो जो यूएन यूनाइटेड नेशन ने क्या किए थे, एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स वगैरह क्या कर रखे हैं, निर्धारित कर रखे हैं, तो उनको इम्प्लीमेंट करने के लिए तो एक कैटलिस्ट का काम करती है। कौन करती है कैटलिस्ट का काम? इंटरनेशनल ये जो है डेवलपमेंट एजेंसी है, किसका नाम है इसका? यूएस एड। तो ये यूएस की क्या है, वर्ल्ड की क्या है, प्रीमियर इंटरनेशनल डेवलपमेंट एजेंसी है। इसका एडमिनिस्ट्रेशन कौन संभालता है? Mark Green. तो चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। ये आपका हिंदी में है, ये देख लेना आप। तो थर्ड न्यूज़ क्या है? अमेरिकन डीएफसी इन्वेस्ट करेगी किसमें? साढ़े तीन सौ मिलियन यूएस डॉलर कहाँ करेगी? मैसिव इन्वेस्टमेंट करेगी किसमें? इंडियन फर्म्स में। तो डीएफसी क्या है? एक US international development finance corporation है ये। तो डीएफसी की फुल फॉर्म क्या होगी? Development finance corporation. तो इसने क्या किया है कि जो प्लानिंग कर रही है ये साढ़े तीन सौ मिलियन यूएस डॉलर किस किस सेक्टर में इन्वेस्ट करने के लिए? फाइनेंस सेक्टर में, हेल्थ सेक्टर में, इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में, रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में और फूड सिक्योरिटी में। तो इन इन पोर्शंस में, इन इन फर्म्स में क्या करेगी ये, इन सेक्टर में क्या करेगी, साढ़े तीन सौ मिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट करेगी। तो इसमें क्या कहते हैं, डिफरेंट फर्म्स आते हैं, कोई हेल्थ सेक्टर का है, कोई फाइनेंस सेक्टर का है, तो उन सब में अलग अलग तरह से जो भी है इन्होंने ये क्या करेंगी, इन्वेस्टमेंट करेंगी। तो क्या है ये, it is one of the largest approvals made by the board of directors to supply multiple project in India. तो ये एक दो प्रोजेक्ट नहीं, बहुत सारे मल्टीपल प्रोजेक्ट में क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो ये अप्रूवल कहाँ से मिल गया है, इनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से अप्रूवल मिल चुका है। तो क्या करेगी ये, to empower small Small holder dairy farms generate solar power. तो ये जो छोटे छोटे मान लो डेयरी फार्म्स वाले हैं, स्मॉल फार्मर्स हैं, और जो सो, सोलर पावर को जनरेट करने के लिए क्या करेंगे, अपना इंक्रीज करेंगे, एजुकेशन बढ़ाएंगे, लोगों को जागरूक करेंगे, और साथ साथ जो डेयरी फार्मर हैं या फिर और कोई फाइनेंस में हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर में हो गया, तो जो छोटे छोटे उद्योग हैं, छोटे छोटे व्यापारी हैं, उनके उनको ज़्यादा ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए कि भी वो मतलब ज़्यादा उभर सके, ये क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं। तो डीएफसी के बारे में जान लेते हैं। डीएफसी का सीईओ कौन है? एडम बोहलर। और हेड ऑफिस कहाँ है? Washington DC, United States of America में। तो नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ क्या है, इसको हिंदी में देख लेना एक बार। नेक्स्ट न्यूज़ है नाबार्ड से रिलेटेड। नाबार्ड ने क्या किया है, 270 करोड़ का स्पेशल लिक्विडिटी फैसिलिटी किसको प्रोवाइड की है? इन्होंने प्रोवाइड की है असम ग्रामीण विकास बैंक को। तो असम ग्रामीण बैंक विकास को क्या की है, 270 करोड़ की स्पेशल लिक्विडिटी फैसिलिटी प्रोवाइड की है। तो अभी न्यूज़ की तरफ पढ़ते हैं। न्यूज़ क्या है कि कि नाबार्ड है जो National Bank for Agriculture and Rural Development, इसकी फुल फॉर्म है नाबार्ड की। इसने क्या किया, 270 करोड़ का फैसिलिटी प्रोवाइड की है in the wake of COVID nineteen. COVID nineteen की पेंडेमिक में उनको सपोर्ट करने के लिए जो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ हैं फार्मर्स की असम में, कितना प्रोवाइड किया है, 270 करोड़ का special liquidity package facility provide की है। इसकी full form S S L F भी कह सकते हैं इनको, क्वेश्चन में एस एल एफ भी आ सकता है। तो ये ध्यान रखना कि एस एल एफ की फुल फॉर्म क्या है, special liquidity facility. This support and separate line of credit will enable to intensify farmers crop production. तो ये कि भी जो किसानों की है पैदावार वगैरह या क्रॉप को बढ़ावा देने के लिए कि भी अभी कोविड नाइन्टीन में क्या चल रहा है, सब कुछ ठप पड़ चुका है, सब कुछ बंद था, इन्वेस्टमेंट वगैरह या फिर इंडस्ट्रीज वगैरह, तो फार्मर्स को भी काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा था। तो उनको मतलब बढ़ावा देने के लिए एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ वगैरह स्टार्ट कर सकें तो उनको लोन वगैरह की तरह क्या करेंगे, जो ये असम ग्रामीण विकास बैंक है ये क्या करेगी, फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करेगी। तो अब अभी नाबार्ड के बारे में जान लेते हैं। नाबार्ड का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में, महाराष्ट्र। और चेयरमैन कौन है इसके? गोविंद राजूला चिंताला। तो गोविंद राजूला चिंताला इसके क्या हैं, चेयरमैन हैं। ये हिंदी में न्यूज़ है, आप पढ़ लेना अगर किसी को समझ में English नहीं आ रही है तो। तो नेक्स्ट न्यूज़ है, यूएनएडीपी ने क्या किया है, अपॉइंट किया है तेरह साल की लड़की को, किसको, मदुरई की गर्ल है नेथरा। नेथरा को क्या किया है, goodwill ambassador to the poor. तो इसके बारे में देखते हैं न्यूज़ क्या कह रही है कि जो यूएन यूनाइटेड नेशन है, association for development and peace, इसने पाँच जून 2020 को क्या किया है, एक तेरह जून की लड़की मदुरई गर्ल नेथरा, उसको क्या किया है, गुडविल एम्बेसडर द पुअर वो किया है, अनाउंस किया है। क्योंकि इसने क्या है, she persuaded her father C Mohan a seller owner salon owner वो स्पेंट his saving पाँच लाख इसकी डॉटर की एजुकेशन के लिए इसके पा, इसके पिताजी ने क्या किया, जो सी मोहन है उन्होंने अपना पाँच लाख का जो सेविंग्स वगैरह थी वो उसकी डॉटर की एजुकेशन पे लगा दी और helping with essentials to nearly पंद्रह सौ फैमिलीज़ को भी क्या कर रहे हैं, ये हेल्प कर रहे हैं, क्योंकि उनका अभी जैसे सलून का क्या होता है, नाई की दुकान, तो उनकी दुकान बंद थी अभी कोविड नाइन्टीन के उसमें, फिर भी उन्होंने पंद्रह सौ फैमिलीज़ को क्या की, दो महीने के लिए क्या किया, मतलब हेल्प की। और उनके पास ये है कि जो सलून है, सलून ही इससे ही इनकम आती थी, लेकिन वो इनकम भी इनको नहीं अभी बंद हो रही थी क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से लॉकडाउन हो रहा था, तो वो एक इनकम थी वो ही बंद थी। फिर भी इन्होंने पंद्रह सौ फैमिलीज़ को जो एसेंशियल प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि खाना हो गया, पानी हो गया, राशन हो गया, वो को प्रोवाइड किया है। पंद्रह सौ तकरीबन पंद्रह सौ फैमिलीज़ को अपनी जो सेविंग्स थी तकरीबन पाँच लाख की उनको खर्च करके इनके एजुकेशन पे भी खर्च किया है। तो इसलिए इन्हें क्या मिला है, जो यूनाइटेड नेशन की तरफ से जो गुडविल एम्बेसडर का एक खिताब मिला है। तो की पॉइंट्स क्या हैं इसके, देखिए इस न्यूज़ के। जो Netra will speak at United Nations conference in New York, तो जो न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस होने वाली है आगे, उसमें कौन स्पीक करेगी, नेत्रा स्पीक करेगी। एंड इन जिनेवा, जिनेवा में भी एड्रेस करेगी। जिनेवा किसको एड्रेस करेगी, सिविल सोसाइटी फोरम्स और कॉन्फ्रेंसेस को भी ये करेगी, अपना एड्रेस करेगी। She was awarded a Dixon scholarship amount of एक लाख, एक लाख की से डिक्सन स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड की है, क्योंकि इनको एम्बेसडर बनाया गया है तो उसकी वजह से इनको डिक्सन स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड की गई है। जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं उन्होंने क्या किया, अपने मन की बात का प्रोग्राम जो अभी चला था पिछले संडे को, उसके में क्या इनके बारे में भी बात की थी और इसके फैमिली के बारे में भी अप्रिसिएशन दिया था, इनको बड़ा भी इनकी तारीफ़ की थी कि इन्होंने इतना अच्छा काम किया, पंद्रह सौ फैमिलीज़ को एसेंशियल प्रोडक्ट प्रोवाइड किए हैं। तो यूएनएडीपी के बारे में जान लेते हैं, क्या है ये एक ऑर्गेनाइजेशन किसके द्वारा है, जो फॉर्मर डिप्लोमेट है, इंटरनेशनल सिविल सर्वेंट हैं, पॉलिटिकल मिनिस्टर्स हैं, एंटी करप्शन एक्टिविस्ट हैं, चैंपियन चैंपियनिंग वर्ल्ड लीडर्स हैं, जो मतलब ये सारे जो लीडर हैं डिप्लोमेट हो गए या फिर जो जैसे हमारे यहाँ I S I P S है, तो वैसे इंटरनेशनल जो सिविल सर्वेंट है पूरे वर्ल्ड में, वो पॉलिटिकल मिनिस्टर हो गए, एंटी करप्शन एक्टिविस्ट हो गए, और जो और भी जो ये हैं कम्युनिस्ट हो गए, कम्युनिस्ट कैपेसिटी बिल्डिंग के हो गए, जस्टिस मांगते हैं जो, तो वो सबने मिलकर के एक वो बना रखा है यूनाइटेड नेशन के अंडर एसोसिएशन, उनको क्या कहते हैं यूएनएडीपी। तो इसका एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन है, डोमिनिक डिक्सन, तो इसीलिए इनको क्या मिली है, डिक्सन स्कॉलरशिप मिली है। तो chair of board of governor कौन है यहाँ पे, जेवियर फर्नांडिस। अभी इस न्यूज़ को आप हिंदी में भी देख सकते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड अगली न्यूज़ है, जो इसरो है, इसरो क्या है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, उसने एरीज यानी कि Aryabhatta research institute of observational science के साथ क्या किया है, कोऑपरेशन के लिए एमओयू हुआ है साथ में। किस किस फील्ड में होगा कोऑपरेशन, स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस और एस्ट्रोफिजिक्स में। चलिए नेक्स्ट अभी इसकी न्यूज़ को डिटेल में पढ़ते हैं।
तो चार जून 2020 को क्या किया था इन्होंने, कोऑपरेशन किया था field of space situational awareness में और फिजिक्स एस्ट्रोफिजिक्स में। तो क्या कहते हैं कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी कि इसरो बेंगलुरु बेंगलुरु बेस्ड है ये, बेंगलुरु में इसके हेडक्वार्टर है। तो इन्होंने क्या किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग किया है, इनके साथ एक समझौता किया है। किसके साथ? Aryabhatta research institute of observational science के साथ, एरीज के साथ। जो आर उमेश्वरम है कहाँ के, जो साइंटिफिक सेक्रेटरी हैं इसरो के, कहाँ पे, इसरो हेडक्वार्टर में। तो उन्होंने क्या किया है, और जो प्रोफेसर दीपांकर बनर्जी हैं, दीपांकर बनर्जी कौन है, डायरेक्टर हैं किसके, एरीज के। तो एरीज हेडक्वार्टर से, और जो जो आर उमेश्वरम है वो है जो मतलब इसरो का हेडक्वार्टर है कहाँ पे, बेंगलुरु में, और एरीज हेडक्वार्टर के कहाँ पे है, एरीज को हेडक्वार्टर है नैनीताल में। तो वहाँ से क्या किया है इन्होंने, आपस में पार्टनरशिप की है, साइन किया है एमओयू वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे, यानी कि वर्चुअल प्लेटफॉर्म यानी कि ऑनलाइन वीडियो कॉलिंग के थ्रू आपस में क्या किया है, एमओयू साइन हुआ है। तो अभी इसरो के बारे में जान लेते हैं। इसरो के इसरो के जो चेयरमैन है वो कौन है, के सिवान, डॉक्टर के सिवान है इसरो के चेयरमैन। और फॉर्म्ड क्या हुए हैं, ये इसरो का फॉर्मेशन कब हुआ था, इसरो का फॉर्मेशन हुआ था 1969 में। एरीज के बारे में जान लेते हैं। एरीज क्या है, एक ऑब्जर्वेटरी है, कब एस्टेब्लिश हुई थी, 20 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को, और reincarnated as Aryabhatta research institute of observational science, ये इसकी क्या है, फुल फॉर्म है। तो इसका नाम रखा, ये नाम एरीज नाम कब रखा गया, 22 मार्च 2004 को। तो उसके चेयरमैन कौन है, इंद्रानील चट्टोपाध्याय। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, लोकेशन कहाँ है, नैनीताल में है। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ क्या है, बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड। बुक्स किसके ऊपर है ये, रमेश पोखरियाल निशंक ने क्या किया है, लॉन्च किया है एक इन्फॉर्मेशन बुकलेट, क्या नाम उसका, safe online learning in the times of COVID nineteen. तो इसको डिजिटली लॉन्च किया गया है, किसके लिए, तो कोविड नाइन्टीन के खिलाफ क्या कर सके, अवेयरनेस रेज की जा सके। तो जो पोखरियाल निशंक, रमेश पोखरियाल निशंक जी हैं, उन्होंने लॉन्च की है ये डिजिटल अवेयरनेस फैलाने के लिए क्या किया है, इंफॉर्मेशन बुकलेट लॉन्च की है। और क्या किया है, to students and teachers awareness, किसके किस किस को अवेयरनेस देनी है ये, टीचर्स को, स्टूडेंट्स को, किसके लिए, about online safety and ensure timely action in case of cyber bullying. मतलब कोई साइबर बुलिंग करता है कि जैसे कि नॉर्मल आप स्कूल्स वगैरह में देखते हैं बच्चे बुली करते हैं छोटे बच्चों को या जो कमज़ोर बच्चे हैं, तो इसी तरह से साइबर बुलिंग भी होती है, उनको मैसेज वगैरह करके धमकाया जाता है, डराया जाता है। तो इनसे बचने के लिए और उसके खिलाफ टाइमली एक्शन लेने के लिए टीचर्स को और स्टूडेंट्स को ये भी गाइडलाइंस अवेयरनेस वगैरह फैलाई गई है, ताकि उनका मतलब अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो वो आगे अवेयरनेस फैला सकें और इसके ऊपर टाइमली एक्शन ले सकें। ताकि जैसे कि पेरेंट्स को बताना हो गया, टीचर्स को बता सकते हैं कि भी मेरे साथ ऐसा हो रहा है, तो फिर आगे जाके उसको पुलिस वगैरह के साथ भी, स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिल करके उसको एक्शन ले सकते हैं उसके खिलाफ।
तो इस बुकलेट का डेवलप किसने किया है? N C R T, National Council of Educational Research and Training. तो जो एन सी ई आर टी है उसकी जितनी भी बुक्स वगैरह आती हैं वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है हर एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से। तो जो United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation है यूनेस्को, तो इन दोनों ने मिलकर के डेवलप किया है एन सी ई आर टी और यूनेस्को का न्यू दिल्ली का जो ऑफिस है उन्होंने आपस में मिलकर के इसको किया है ऑर्गेनाइज, डेवलप किया है इन दोनों इन दोनों ने मिलकर के। तो इसके एन सी ई आर टी के बारे में जानते हैं, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। डायरेक्टर कौन है इसके? हरुषिकेश सेनापता सेनापति, हरुकेश हरुषिकेश सेनापति हैं इसके डायरेक्टर। अभी यूनेस्को का न्यू दिल्ली का ऑफिस है, उसके कौन है डायरेक्टर और रिप्रेजेंटेटिव कहाँ है? मतलब यूनेस्को के जो इंडिया के लिए रिप्रेजेंटेटिव है न्यू दिल्ली ऑफिस के लिए, वो जो यहाँ के डायरेक्टर भी हैं उनको क्या नाम है? एरिक फाल्ट। ये आप हिंदी में न्यूज़ दे सकते हैं इसकी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारी लास्ट न्यूज़ क्या है? स्टेट न्यूज़ है एक। तो जो आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन? वाई एस जगनमोहन रेड्डी। उन्होंने एक लॉन्च कर दिया है कि इंडिया का जो first online waste manager management platform है उसको लॉन्च कर दिया है। उसका नाम क्या है? Andhra Pradesh environment management corporation की तरफ से ये क्या किया गया है? लॉन्च किया गया है। अभी देखते हैं इसके बारे में पूरी न्यूज़। तो जो आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी, उन्होंने लॉन्च किया है इंडिया का first online management platform Andhra Pradesh environment management corporation की तरफ से on the occasion of World Environment Day to ensure hundred percent safe disposal of industrial toxic waste. जो इंडस्ट्री से टॉक्सिक वेस्ट निकलता है उसको सेफ मैनेज किया जा सके, अच्छी तरह से उसको मतलब वहाँ से क्या किया जा सके, एक्सक्रीट किया जा सके, डिस्पोज ऑफ किया जा सके, इसके लिए क्या किया है इन्होंने एक वेस्ट मैनेजमेंट क्या किया है, प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। तो जो स्टेट डिपार्टमेंट है किसका, एनवायरनमेंट मैनेजमेंट का, जो यानी कि जिसको कहते हैं A P E M C, वो क्या करेगा, टेक ओवर करेगा responsibility of the online platform में, यानी कि वो ही मैनेज करेगा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को भी, क्या कुछ ऑनलाइन में क्या कुछ शो होगा, कैसे कुछ इनका मैनेजमेंट का लिए वो बनाए जाएंगे, टेक्निक्स बनाए जाएंगे, स्टेप्स बनाए जाएंगे, वो सब कौन संभालेगा, A P E M C. तो इसने क्या किया है, एक सेटअप कर दिया है एक गवर्नमेंट कंपनी क्या करेगी किसके लिए, to handle the industrial waste, industrial waste को हैंडल करने के लिए। और क्या करेगी, will work in cooperation with Andhra Pradesh pollution control board. तो जो आंध्र प्रदेश पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है Andhra A P P C B, उसके साथ भी काम करके मतलब कोऑपरेशन के साथ क्या करेगी, जो इंडस्ट्रियल वेस्ट है उसको हैंडल करने के लिए हेल्प करेगी। With a strong regulatory framework, एक इनका अलग से फ्रेमवर्क बनाया जाएगा स्ट्रॉन्ग, जिससे कि जिसके साथ वो आपस में दोनों मिलकर के काम कर सकें। आंध्र प्रदेश के बारे में जान लेते हैं। आपको सीएम सीएम का नाम तो पता चल ही गया होगा, ये वाई एस जगनमोहन रेड्डी। अभी उसका गवर्नर के बारे में जानते हैं कि गवर्नर कौन है, विश्वभूषण हरिचंद्रन। और नेशनल पार्क यहाँ के दो तीन इंपॉर्टेंट है वो जान लेते हैं। पहला है पापीकोंडा नेशनल पार्क और राजीव गांधी नेशनल पार्क, और थर्ड है श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क। तो नेशनल पार्क से भी काफ़ी क्वेश्चन आते हैं हमारे इसमें, हर तरह के एग्जाम में, HSSC के हो गए या फिर जो सेंट्रल लेवल के ssc हो गया, banking हो गया, upsc हो गया, हर जगह पे इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
तो ये न्यूज़ है, हिंदी में देख लेना आप इसको। तो चलिए थैंक यू, आज के लेक्चर में इतना ही। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और दूसरे बच्चों को भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी current affairs की जो आज के करंट अफेयर हैं उसकी जानकारी मिल सके, वो पढ़ सकें। तो thank you, thank you very much.